हेलो गाइज मैं हूँ नैना और यह है हमारा चैनल लखनवी कपल प्लीज हमारे लखनवी कपल को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब कीजिए और इस बेल आइकन को दबाएए ताकि आपको सबसे पहले हेलो फ्रेंड्स वेलकम बैक टू माइ चैनल आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ यह गर्मा गरम मेथी के पराथे जैसे कि आप सब जानते ही हैं विंटर आ गई है तो यह सब पराथे खाने में बहुत अच्छे लगते हैं बहुत टेस्टी लगते हैं तो चलिए मैं बताती हूँ आपको इसकी रेस्पी की इंग्रीडियन्स के इसमें मैंने क्या-क्या यूज किया है तो यहां पर मैंने क्या-क्या लिया है मैं आपको दिखा देती हूँ यहां मैंने हरी मिश्ली है सौफ ली है जिंजर और गार्लिक लिया है कितना-कितना लिया है आप आप अपने इस टेस्ट के साफ से भी बड़ा घटा सकते हैं, यहां मैंने हल्दी लिया है, धनिया लिया है, नमक लिया है, इसको भी हम तीनों को यूज करेंगे, तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, सबसे पहले मैं एक छोटा जार ले लेती हूं मिक्सर का, उसमें मैं यह सब प्लेट में रखी है, मिर्चा, जिंजर गार्लिक और आपका सौफ पीस लूँगे, इसका हमें एक पेस्ट त्यार करना है, जो जाकी, यह देखे, और यह जो सौफ है, इसको हम आधा इसमें पेस्ट बनाने के लिए डाल देंगे, और आधा ऐसे ही रोक लेंगे, अलग से अधरी तो चलिए, इसका पेस्ट टियार कर लेते है ये देखिए मैने बहुत थोड़ी सी रोक लिये यहां पे देखिए में पेस्ट त्यार कर लिया है आप पतला भी बना सकते हैं क्योंकि आपको आठे में गूत नहीं है तो मैंने इस तरीके का बना लिया है यहां पर देखिए मैंने मेथी को अच्छे तरीके से धो के और उसको कट कर लिया है यह देख सकते हैं बहुत अच्छे तरीके से इसको दो लेना है यहां पर देखिए मैं आटा त्यार कर रहे हूं यहां पर मैं नमक डाल दिया है आटे में क्यक्या डालना देख लिजे नमक दाल दिया है, यहां पर मैं हल्दी डालूंगी, थोड़ी से धनिया डाल रही हूँ, यह जो मैंने सौफ बचाई थी वो डाल दे रही हूँ, इसका बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है, प्लीज ट्राई कीजिएवा, अब मैंने यह जो काटा हुआ था मिथी, वो पूरा इसमें डाल दूँगी अच्छे तरीके से, इसको अच्छे से दो लेना गाई, क्योंकि इसमें बहुत ज़्यादा मिट्टी होती है, अगर आप नहीं दूएंगे तो बहुत ज़्यादा अजीब टेस्ट आएगा, और यह पहले हम इसको ऐसे ही अच्छे से कर लेंगे, फिर हमें जित्ती जरूरात होगी पानी की हम उतना उसको यूज़ करेंगे, तो अच्छे से मिक्स कर लेंगे, ताकि पूरा अच्छा फ्लेवर सब जगे मिक्स आउट हो जाए, बहुत धीरे-धीरे पानी डालना है, यह आपको यहां पर अपने टेस्ट यह सबसे बड़ा घटा भी सकते हैं, अगर आपको ज्यादा पसंद है लेसन अद्र का पेस्ट तो आप ज्यादा कर लीजेगा, देखिए मारा आटा एकदम तयार है, इस तरीके की इसको रखनी है, ज्यादा नहीं पतला होना चाहिए, यह थोड़े हम इसको रख देंगे, उसके बाद हम इसको बनाना शुरू करेंगे, और हमने देखिए ओयल यसलिए लगा दिया थाकि एकदम से सूखे ना, तो आपी थोड़ा सा ओयल लेकि इसके उपर अच्छे से मिक्स कर दीजेगा, ताकि यह ड्राय ना हूँ, थोड़े द कर दिया है, गरमनी के लिए, यह देखिए, तो चलिए आप स्टार्ट करते हैं बनाना, और इस वीडियो को प्लीज लाइक कर दीजेगा, अगर आप मेरे चैनल पर नाई है, तो सब्सक्राइब करना बिल्कूर मत बूलिएगा, तो चलिए बनाते हैं, यह मैं थोड़ा कर रही थी, ताकि आपको अच्छी तरीके से दिखाई दे, तो यहां पर देखिए, मैंने पराठा बनाना शुरू कर दिया है, और बहुत अच्छे से अराम से यह बिल रहा था, कोई भी दिक्कत नहीं आ रही है, बहुत अच्छे से स्प्रिट आउट हो रहा है, तो पराठे बना लेती हूँ, इसके बाद आपको दिखाती हूँ कि किस तरीके से हमारे पराठे देखने में लग रहे थे, अगर आप लोग ट्राइ कीजिएगा, तो प्लीज जो मैंने आपको बताया है, वो जरूद डालिएगा, इसमें बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है, अब देखिए गा, इतना सुन्दर एकदम बढ़िया बनके आए ला डिकाती हो उड़को, यह देखिए, और गाई इसमें पता नहीं सकती हूँ, इतना टेस्टी लग रहा था खाने में, आप इसको हरी चट्मी के साथ अचार के साथ या आलो की सब्ची के साथ जैसे भी आप चाहो जैसे भी आपका टेस्ट हो उस तरीके से खास सकते हो यह देखिए इतना टेस्टी लग रहा है तो चलिए मैं जले अल्दी पराटे प्यार कर लेती हूँ तो वैस आपको क्या करना है आपको पता ही है आपको जदर जदर लाइक करना है शेयर करना है और अगर आप मेरे चैनल पर नए है तो प्लीज सब्सक्राइब करें बिना मत चाहिएगा और जदर से जदर लोगों को शेयर कीजिए वैस और अगर आप लोग चाते हैं किसी भी तरीकी की या कि मैं आपके लिए कोई रेस्पी लेकर रहा हूँ या किसी भी तरीकी की कोई वीडियो लेकर रहा हूँ तो आप में को कॉमेंट कर सकते हैं और वहां पर बता सकते हैं कि मैं आपके लिए कौन सी वीडियो लेकर रहा झाल झाल झाल